और सबसे पहले बात करेंगे छत्तीसगढ़ बोर्ड के स्टूडेंट्स की। आज से 12वीं की परीक्षा शुरू हो रही है। करीब 2,93,000 छात्र परीक्षा देंगे। सुबह 9 बजे से दोपहर 12:15 बजे तक ये परीक्षा कंडक्ट की जाएगी। 12वीं का पहला पेपर आज हिंदी का है। कल से 10वीं बोर्ड की भी परीक्षा शुरू होगी और 10वीं बोर्ड में करीब 3,80,000 छात्र शामिल होंगे। तो छत्तीसगढ़ बोर्ड की 12वीं की परीक्षा का आगाज आज से हो रहा है। सुबह 9 बजे से दोपहर 12:15 बजे तक परीक्षा ली जाएगी और करीब 2,93,000 छात्र परीक्षा देंगे। और सीधे रुख करेंगे हमारे सहयोगी उमेश का, बिलासपुर से हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। उमेश, सुबह के 9 बज चुके हैं, जाहिर है कि परीक्षा का आगाज हो चुका होगा, क्या कुछ तस्वीरें परीक्षा केंद्र पर?
देखिए, मैं आपको सीधे तौर पे ही दिखाना चाहूँगा कि ये बिलासपुर का बहुउच्चतर माध्यमिक विद्यालय है और यहाँ पर जो बच्चे हैं वो क्लासरूम पर पहुँच गए हैं। उत्तर पुस्तिका बांटने की जो प्रक्रिया है वो पूरी हो गई है। 15 मिनट पहले इनको देना है। 9 बजे से ये एग्जाम शुरू होगा। प्रश्न पत्र देने का जो टाइम है वो 9 बजे से है। और जिले की बात करें तो जिले में 19,000 12वीं बोर्ड के जो छात्र हैं वो इस परीक्षा में शामिल हुए हैं और आज हिंदी का पर्चा ये हल करते हुए नजर आएंगे। अब से कुछ ही देर में ये परीक्षा जो प्रश्न पत्र है वो बांटे जाएंगे। अगर हम बात करें कोरोना गाइडलाइन की, तो कोरोना गाइडलाइन के मद्देनज़र इस बार सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य होगा। जो स्टूडेंट है उन्हें मास्क लगाकर ही प्रवेश दिया जाएगा क्लासरूम में। और यही वजह है कि आप देख सकते हैं कि जो बैठक व्यवस्था है वो पूरी तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराते हुए बच्चे बाकायदा मास्क का उपयोग करते हुए यहाँ पर मौजूद हैं। साथ ही अगर हम बात करें तो इस बार एक साल बाद ये एग्ज़ाम आयोजित करा रही है माध्यमिक शिक्षा मंडल, तो इस बार ज़्यादा से ज़्यादा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो सके इसलिए इस बार केंद्रों को बढ़ाया गया है। तो जिसमें हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी के जो केंद्र हैं, स्कूल्स हैं, उनको इस बार बनाया गया है केंद्र, ताकि जो बच्चे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम पर बैठाया जा सके, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराया सके, दूरी जो है वो मेंटेन की जा सके। इसके साथ ही मैं आपको और दूसरे भी कक्ष में ले जाना चाहूँगा, दिखाना चाहूँगा कि वहाँ पर किस तरह की व्यवस्था की गई है। तो ये जाना जा रहा, आप देख सकते हैं कि बच्चे जो हैं वो पूरी तरीके से तैयार है। चूँकि ऑनलाइन पढ़ाई हुई है, ऑफलाइन एग्जाम हो रहा है। कुछ बच्चे इसको लेकर नाराजगी भी जाहिर कर रहे थे कि ऑफलाइन ही एग्जाम, ऑनलाइन ही एग्जाम होना चाहिए था, लेकिन चूँकि कोरोना पूरी तरीके से गया नहीं है लेकिन कंट्रोल में आ गया है, लिहाजा इस बार मासिम ने ये फैसला लिया कि इस बार ऑफलाइन एग्जाम होगा और एग्जाम जो है वो अब शुरू हो चुका है।
जी
तो बिलासपुर जिले में 19,000 छात्र छात्राएं जो हैं वो परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। और अगर हम 10वीं की बात करें तो 10वीं की जो एग्जाम है वो कल से शुरू होगी और वो भी हिंदी से ही शुरू होगा। हिंदी का पेपर हल पर्चा जो है पहले एग्जाम हॉल में उनको हल करना होगा। तो इस तरीके से ये जो बैठक व्यवस्था है पूरी तमाम कर ली गई है। टीचर्स भी उनसे भी बात करते हैं किस तरह की बैठक व्यवस्था की गई है, आज पहला दिन है और क्या गाइडलाइन पालन कराने के इस तरह।
पहला तो है अपन कोरोना के लिए है, जिनको टीका लगा है उन्हीं बच्चों को अपन बैठने के दिए हैं।
और नहीं है तो आज इंजेक्शन लगने को भी है। वैसे जनरली हमारे सब बच्चे लगवा चुके हैं और सिटिंग प्लान सीरियली जैसे रोल नंबर रहता है वैसे ही है, कुछ अलग नहीं है। और सेट में पेपर है अपना, ABC 3 set में है, ABC।
ABCD set पे एग्जाम है। इस बार किस तरीके से आप लोग तैयार हैं एग्जाम देने के?
बेहतरीन तरीके से, बढ़िया से, एकदम बढ़िया तैयारी किए हैं हम लोग भी ऑनलाइन के उससे।
ऑनलाइन एग्जाम हो रहा था तो कोई दिक्कत थोड़ी हो रही थी आप लोगों को?
कोई दिक्कत नहीं है हमें, अपने तैयारी से हम परिपूर्ण हैं।
नहीं, अब ऑफलाइन हो रहा है एग्जाम तो पढ़ाई बढ़िया पूरी किए हैं, क्योंकि ऑनलाइन के जरिए आपको पढ़ाई कराई जा रही थी, अब ऑफलाइन एग्जाम हो रहा है,
तो थोड़ा बहुत वंचित हैं हम उस उद्देश्य से।
लेकिन पूरी तैयारी करके तो बैठे हैं ना।
हाँ, पूरी तैयारी करके।
तो छात्र।
चलिए, तो परीक्षा केंद्र की तस्वीरें जरूर हमने देखी। उमेश, शुक्रिया ये तस्वीरें हम तक पहुंचाने के लिए। कोविड गाइडलाइन का खास तौर पर यहाँ पर ध्यान रखा गया है, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ही परीक्षा दे रहे हैं छात्र, जिसकी तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर थी।